नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं सटी हलचल मैं हूँ आपके साथ अशुक चोपरा आमाधी पाल्टी के राज्या सवास दस्या रागव चढधा ने राज्या सवा में विदेशों में बैठे गैंक्स्टरों को बापस भारत लाने का मामला उठाते हुए कहा कि विदेशों में बैठ कर पंजाब साइथ अन्या राजियों का महोल खराब करने के प्रयास में जुटे इन गैंक्स्टरों को बापस भारत लाकर कड़ी से कड़ी कारवाई की जाए उन्होंने पंजाब की पूरव सरकारों पर इन गैंक्स्टर को बढ़ाबा देने का आरोप लगाते हुए कैसे राजिया सबब में जह मामला उठाया आप भी सुनें माने स्री रागहो चुद्धा जी जिस तरह गैंक्स्टर्स हमारे देश में पनपे और फले फूले हैं उसका नतीजा है कि आज गैंक्राईम दिन प्रति दिन बढ़ता जा रहा है आज से कुछ महीने पहले ही पंजाब में एक मशूर गायक की गैंक्स्टर्स ने हत्या कर दी थी इन अपराधों के चलते माओं के जवान बेटे जान से हाथ दो बैठ रहे हैं सर ये गैंक्स्टर्स आज देश ही नहीं दुनिया के कोने कोने में बैठ कर इन क्राईम्स को अंजाम दे रहे हैं कुछ देश गैंक्स्टर्स के ठिकाने बन गए हैं मानी रागाउ जी जो ए प्रूफ टेक्स्ट है मैं वही पढ़ रहा हूं सर मीडिया में चप रही खबरों के अनुसार अब गैंक्स्टर कथित तोर पर थाइलेंड और दुबई जैसे स्थानों पर चले गए हैं जहां से वे भारत के अपने गैंक्स संचालित कर रहे हैं इसके अलावा भारत सरकार की खूफिया एजेंसी खुद मान रही है सर कि ये गैंक्स्टर्स और अतंकवादी समू अब मानफ तसकरी और नशीले पदार्थों के नेटवर्क का संचालन करने लगे हैं ये इनके पैसे बाहूबल और प्रभाव को और भी जादा बढ़ा रायसर मैं केंदर सरकार से मांग करता हूँ कि अपना कूट नीतिक कौशल दिखाए विदेशों में बैठे गैंक्स्टर्स को वापिस इस देश लाए और यहां इन्हें कड़ी से कड़ी सजा दिलवाए